Welcome back to my YouTube channel zero to infinity. तो दोस्तों आज हम लोग पढ़ने वाले हैं बहुत ही मज़ेदार topic magnetic moments and magnetic properties. तो देखिए दोस्तों, इस टॉपिक से आपको कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में अगर हम लोग इनऑर्गेनिक का बात करते हैं या फिजिकल में, तो इस टॉपिक से क्वेश्चन आने का चांसेस दोस्तों ज़्यादा रहता है। ओके दोस्तों, तो सबसे पहले हम बात करेंगे MAGNETIC MOMENTS। तो देखिए दोस्तों कि मैग्नेटिक मोमेंट को ही, MAGNETIC MOMENTS, मोमेंट्स को ही हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, इसको हम लोग बोलते हैं मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट भी बोल सकते हैं। इसको हम मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट भी इसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों। ओके दोस्तों, कि MAGNETIC MOMENTS को हम लोग क्या बोलेंगे दोस्तों, मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट भी बोलते हैं। ओके दोस्तों, अब देखिए मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट हम फाइंड कैसे करते हैं, इसके लिए आ जाइए दोस्तों कि मैग्नेटिक मोमेंट हमको निकालना कैसे है। तो ये आपका एक सिंपल सा फॉर्मूला है। इस फॉर्मूले को अगर आप याद रखते हैं तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा कि कितने आसानी से हम लोग क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो मैग्नेटिक मोमेंट, मैग्नेटिक मोमेंट जिसको हम डिनोट करते हैं दोस्तों म्यू से, magnetic moment mu equal to होता है दोस्तों root under N into N plus two, root under N into N plus two B M, where, where देखिए दोस्तों एन आपका हो गया number of unpaired electron, N आपका क्या हो गया दोस्तों, number of unpaired electrons, N आपका हो गया नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, और बी एम इसका यूनिट है, जिस बी एम को हम लोग बोलते हैं दोस्तों Bohr magneton, Bohr magneton. Magnetic moment का यूनिट क्या होगा दोस्तों, बोर मैग्नेटॉन। ओके दोस्तों, अगर आपको ये फॉर्मूला याद है तो इस फॉर्मूले से रिलेटेड दोस्तों आपके कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन हम लोग एकदम सिंपल तरीके से सॉल्व करेंगे। आपको कुछ मैं TRICKS बताऊंगा जिस ट्रिक से आप आसानी से मैग्नेटिक मोमेंट से रिलेटेड आप क्वेश्चन क्या कर सकते हैं दोस्तों, सॉल्व कर सकते हैं। ओके दोस्तों, आप देखिए मैग्नेटिक प्रॉपर्टी क्या होता है कि अगर हम बात करें कंडीशन फर्स्ट कि if n equal to zero, अगर आपके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो कर दिया जाए तो क्या होगा कि म्यू भी जीरो हो जाएगा दोस्तों, म्यू भी जीरो हो जाएगा। अगर आपका अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन किसी के सब्सटेंस के पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की वैल्यू जीरो होगी तो म्यू भी जीरो हो जाएगी। इस कंडीशन में जो सब्सटेंस आपका होगा, सब्सटेंस जो होगा दोस्तों, substance will be, will be diamagnetic nature का होगा, डायामैग्नेटिक नेचर का होगा दोस्तों। कि अगर आपके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन का वैल्यू जो है दोस्तों कि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आपका जीरो हो जाए, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो हो जाए दोस्तों तो म्यू क्या होगा दोस्तों, जीरो हो जाएगा। और जब म्यू जीरो होगा तो सब्सटेंस क्या होगा दोस्तों, तो substance will be diamagnetic in nature, सब्सटेंस जो होगा वो किस नेचर का होगा दोस्तों, डायमैग्नेटिक का। अगर दूसरा कंडीशन अगर बात करें दोस्तों कि if mu sorry if N is not equal to zero, अगर आपके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन यानी वन टू थ्री फोर हो तो म्यू की वैल्यू भी जी-, नॉन जीरो होगा दोस्तों। म्यू भी क्या हो जाएगा, नॉन जीरो होगा, क्योंकि हमने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन क्या लिया, नॉन जीरो, तो म्यू भी क्या होगा दोस्तों, नॉन जीरो। तो इस कंडीशन में सब्सटेंस क्या हो जाएगा दोस्तों, तो इस कंडीशन में substance will be, will be paramagnetic, paramagnetic in nature. Okay दोस्तों, क्लियर पॉइंट समझ में आया कि अगर हम मेरे पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की वैल्यू नॉन जीरो होगा, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नॉन जीरो होगा, तो सब्सटेंस मैग्नेटिक मोमेंट भी क्या होगा दोस्तों, नॉन जीरो, और सब्सटेंस इस कंडीशन में क्या हो जाएगा दोस्तों, पैरामैग्नेटिक बिहेवियर का होगा। अगर एन बढ़ाते हैं, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बढ़ाएँगे दोस्तों तो म्यू बढ़ेगा, और जब म्यू बढ़ेगा तो पैरामैग्नेटिक बिहेवियर भी क्या हो जाएगा दोस्तों, बढ़ जाएगा। पैरामैग्नेटिक बिहेवियर भी क्या हो जाएगा दोस्तों, बिहेवियर भी बढ़ जाएगा। ओके दोस्तों, क्लियर है पॉइंट, इसमें कोई डाउट नहीं ना दोस्तों, याद कर लीजिएगा। एक सिंपल सा फार्मूला है मैग्नेटिक मोमेंट का कि magnetic moment equal to root under N into N plus two B M, जहाँ पे एन आपका क्या होगा दोस्तों, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, और बी एम मैग्नेटिक मोमेंट का यूनिट होता है जिसको हम लोग बोलते हैं बोर मैग्नेटॉन। अगर हम यहाँ पे कंडीशन दो बना रहे हैं दोस्तों कि अगर एन इक्वल टू जीरो यानी number of unpaired electron zero होगा, जिस कंडीशन में म्यू की वैल्यू भी क्या हो जाएगी दोस्तों, जीरो हो जाएगी। और जब म्यू जीरो होगा दोस्तों, म्यू जीरो होगा तो सब्सटेंस आपका क्या होगा दोस्तों, डायमैग्नेटिक होगा। सब्सटेंस क्या होगा, डायमैग्नेटिक। अगर दूसरा कंडीशन है कि अगर आपके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नॉन जीरो होगा तो म्यू की वैल्यू भी क्या होगी दोस्तों, नॉन जीरो, और इस कंडीशन में सब्सटेंस आपका क्या होगा दोस्तों, पैरामैग्नेटिक। ओके दोस्तों, अब ये पॉइंट आप याद कर लीजिए कि अगर हम अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बढ़ाएँगे, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बढ़ाएँगे दोस्तों तो म्यू बढ़ेगा, और म्यू बढ़ने से के साथ साथ पैरामैग्नेटिक बिहेवियर भी क्या हो जाएगा दोस्तों, इंक्रीज कर जाएगा। पैरामैग्नेटिक बिहेवियर भी क्या हो जाएगा दोस्तों, इंक्रीज कर जाएगा। ओके दोस्तों, अब यहाँ पे कंडीशन आपको आ गया अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। तो देखिए दोस्तों, आप, आप लोग जानते हैं हम कि ऑर्बिटल जानते हैं, ऑर्बिटल के बारे में जानते हैं दोस्तों। जैसे अगर हम बात करें सब सेल दोस्तों, सब सेल, और इधर हम बात करते हैं दोस्तों ऑर्बिटल यानी number of orbitals, number of orbitals. तो देखिए दोस्तों, सबसेल और नंबर ऑफ ऑर्बिटल, जैसे ए, एस सबसेल बात करें तो एस सबसेल में दोस्तों एक ही ऑर्बिटल पाया जाता है। एस सबसेल में वन ऑर्बिटल, पी सबसेल में कितने ऑर्बिटल होते हैं दोस्तों, तीन ऑर्बिटल होते हैं। पी सबसेल में कितने ऑर्बिटल, वन टू थ्री। डी में कितने होंगे दोस्तों, तो डी में आपके फाइव ऑर्बिटल होते हैं, डी में आपके फाइव ऑर्बिटल होंगे दोस्तों।
One, two, three, four and five. अगर एफ का बात करें तो दोस्तों एफ में नंबर ऑफ ऑर्बिटल कितने होते हैं, तो एफ में नंबर ऑफ ऑर्बिटल होते हैं दोस्तों seven, one, two, three, four, five, six and seven. Okay दोस्तों, और किसी भी, किसी भी ऑर्बिटल में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन जो रखते हैं दोस्तों, यानी maximum, maximum number of electrons, maximum number of electrons in any orbital, in any orbitals is two. Maximum number of electron in any orbital is two. देखिए किसी भी ऑर्बिटल में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितने रखते हैं दोस्तों, दो रखते हैं। One is, one is clockwise, clockwise and other is, and other is anti clockwise. यानी जो दो इलेक्ट्रॉन जो रखते हैं दोस्तों किसी भी ऑर्बिटल में, तो जैसे अगर हम बात करें दोस्तों ये ऑर्बिटल है और एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं दोस्तों, दो रख सकते हैं। फर्स्ट जो रखेंगे क्लॉकवाइज, तो सेकंड हमको क्या रखना होगा दोस्तों, एंटी क्लॉकवाइज। ये जो ऊपर, ऊपर के तरफ एरो जो दिखा रहे हैं दोस्तों, ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है, क्लॉकवाइज। और जो नीचे की तरफ एरो दिखा रहे हैं दोस्तों, ये आपका क्या हो गया, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। ओके दोस्तों, तो किसी भी ऑर्बिटल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं दोस्तों, दो रख सकते हैं। एक आपका क्लॉकवाइज होगा, दूसरा क्या होगा, एंटी क्लॉकवाइज। अब देखिए जो हम लोग ऑर्बिटल देखते हैं, तो देखिए अगर आपके पास ऑर्बिटल में कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं है तो इसको हम लोग बोलते हैं एम्प्टी, या इसी को हम लोग नाम दे देते हैं दोस्तों vacant orbital, vacant orbital. Okay दोस्तों, अगर पास मान लेते हैं एक ऑर्बिटल में अगर इस तरह से इलेक्ट्रॉन रखते हैं, ध्यान से देखिए दोस्तों कि अगर आपके पास जो ऑर्बिटल दिया हुआ, अगर हम दोनों इलेक्ट्रॉन को सेम डायरेक्शन में रख दें, तो दोनों इलेक्ट्रॉन को जो सेम डायरेक्शन में रखते हैं दोस्तों, तो इसको हम लोग बोलते हैं पैरेलल ऑर्बिटल। इसको क्या बोलेंगे, पैरेलल ऑर्बिटल। और पैरेलल ऑर्बिटल जो होता है दोस्तों अनस्टेबल होगा। पैरेलल ऑर्बिटल क्या होगा दोस्तों, अनस्टेबल ऑर्बिटल होता है। अगर तीसरा कंडीशन अगर हम लें दोस्तों, अगर ऑर्बिटल लें तो अगर तीसरे में अगर एक ही इलेक्ट्रॉन रखते हैं दोस्तों, क्योंकि हम रख कितना सकते हैं दो, और एक ही इलेक्ट्रॉन रखते हैं दोस्तों, तो इसको हम बोलेंगे अनपेयर्ड। क्या बोलेंगे दोस्तों, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स। अनपेयर्ड यानी ये जो इलेक्ट्रॉन है इसको अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स बोलते हैं या अनपेयर्ड ऑर्बिटल भी बोलेंगे। अनपेयर्ड ये जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, इलेक्ट्रॉन जो प्रेजेंट होगा उसको अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, लेकिन इस ऑर्बिटल का बात करें तो इसको बोलते हैं दोस्तों अनपेयर्ड ऑर्बिटल। क्या बोलेंगे दोस्तों, अनपेयर्ड ऑर्बिटल। अगर हम दो इलेक्ट्रॉन रख रहे हैं दोस्तों, तो मैंने आपको बताया कि एक इलेक्ट्रॉन क्लॉकवाइज, दूसरा आपका एंटी क्लॉकवाइज, तो ये आपको बोलते हैं पेयर्ड ऑर्बिटल। इसको क्या बोलेंगे दोस्तों? पेयर्ड ऑर्बिटल। और पेयर्ड ऑर्बिटल जो होता है दोस्तों वो स्टेबल ऑर्बिटल होता है। पेयर ऑर्बिटल क्या होता है दोस्तों? स्टेबल होता है। क्यों ऐसा होता है कि देखिए जो दोनों ये पैरेलल ऑर्बिटल है इसके बीच रिपल्सन फोर्सेस ज़्यादा हो जाता है। पैरेलल ऑर्बिटल अनस्टेबल क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पे जो होगा रिपल्सन फोर्सेस ज़्यादा हो जाएगा, रिपल्सन जो होगा वो बढ़ जाएगा। रिपल्सन बढ़ जाने के कारण ऑर्बिटल क्या हो जाता है? अनस्टेबल होता है। लेकिन जो यहाँ पे एक क्लॉकवाइज है, एंटी क्लॉकवाइज है, यहाँ पे जो रिपल्सन होगा, रिपल्सन को क्या करेगा दोस्तों? मिनिमाइज कर देगा। रिपल्सन को क्या कर देगा? मिनिमाइज कर देगा, घटा देगा, जिसके कारण से जो पेयर ऑर्बिटल होते हैं वो पेयर ऑर्बिटल क्या होगा दोस्तों? ज़्यादा स्टेबल होगा। ओके दोस्तों, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अब आते हैं दोस्तों इससे रिलेटेड हम क्वेश्चन करते हैं। ओके दोस्तों, तो देखिए जैसे मान लेते हैं कि आपसे पूछा जा रहा है कि एक हम मैंने दिया नाइट्रोजन, जैसे आपसे मैं पूछूं कि बताइए नाइट्रोजन में कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे, तो नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर जानते हैं दोस्तों सेवन। तो सबसे पहले इसका क्या कर लीजिए, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लीजिए। और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मैंने बताया था कि इलेक्ट्रॉन का लिखते हैं, तो इसका electronic configuration one S two, two S two और इसका क्या हो जाएगा दोस्तों टू पी थ्री। तो आपको क्या करना है, जो हाफ फील्ड या पार्शियल फील्ड ऑर्बिटल होगा, जैसे देखिए एक कंप्लीटली फील्ड है, एक कंप्लीटली फील्ड है, तो इसमें एक दोनों इलेक्ट्रॉन जो वन एस टू में होगा वो क्या होगा, पेयर्ड होगा, इसमें भी पेयर्ड होगा। तो अनपेयर्ड कहाँ पे आएगा, अनपेयर्ड आपका आएगा पार्शियल या हाफ फील्ड ऑर्बिटल में। अनपेयर्ड जो इलेक्ट्रॉन आएगा दोस्तों, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जो आएगा वो किसमें आएगा, half filled, half filled orbital, half filled या पार्शियल फील्ड में आएगा दोस्तों, पार्शियल फील्ड ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन होगा। तो देखिए ये क्या है, ये तो आपको फुल फील्ड है, ये भी आपका फुल फील्ड है, यानी वन एस टू भी फुल फील्ड है, टू एस टू भी फुल फील्ड है। लेकिन पी में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं दोस्तों, छः। और पी में कितने ऑर्बिटल है दोस्तों, तो मैंने आपको बताया पी में टोटल ऑर्बिटल होते हैं तीन, तो हम मैंने ऑर्बिटल बना दिया। अब एक चीज़ आपको ऑर्बिटल में जो इलेक्ट्रॉन हम भरते हैं दोस्तों, इस ऑर्बिटल में जो इलेक्ट्रॉन भरते हैं वो किस रूल के अकॉर्डिंग बोलते हैं, तो हुंड्स रूल के अकॉर्डिंग बोलते हैं दोस्तों कि हुंड्स रूल में क्या करते हैं कि इलेक्ट्रॉन जो ऑर्बिटल में भरते हैं पहले वन बाई वन भरेंगे। ऑर्बिटल में जो इलेक्ट्रॉन भरते हैं दोस्तों पहले वन बाई वन, उसके बाद से पेयरिंग करते हैं। याद रहेगा दोस्तों हुंड्स रूल क्या होता है, हुंड्स ने क्या रूल दिया था कि ऑर्बिटल में जो इलेक्ट्रॉन हम लोग भरेंगे वन बाई वन भरेंगे, उसके बाद से हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, पेयरिंग स्टार्ट करते हैं। पी सेल में अगर मैं बात करूं, पी सेल में चौथे इलेक्ट्रॉन से पेयरिंग होता है दोस्तों, डी सेल में छठे इलेक्ट्रॉन से, और एफ सेल में दोस्तों आठवें एट सॉरी एफ सेल में आठवें इलेक्ट्रॉन से पेयरिंग करते हैं। ओके दोस्तों, याद रहेगा। तो देखिए पी में कितने इलेक्ट्रॉन थे, तीन। हमको बताना है कि ये पैरामैग्नेटिक होगा कि डायमैग्नेटिक। तो देखिए वन टू थ्री। तो देखिए तीनों के तीनों इलेक्ट्रॉन क्या है दोस्तों, अनपेयर्ड हैं। तो इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएंगे दोस्तों, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन इसमें थ्री हो जाएंगे। और ये जो नाइट्रोजन है क्या हो जाएगा, पैरामैग्नेटिक नेचर का होगा। क्या होगा दोस्तों, पैरामैग्नेटिक नेचर का होगा। ओके दोस्तों, क्लियर पॉइंट समझ में आ रहा है कि ये जो होगा आपका क्या होगा, पैरामैग्नेटिक। ओके, जैसे मान लेते हैं नेक्स्ट अगर एग्जांपल दें दोस्तों, देखिए जैसे मान लेते हैं आपको मैंने क्लोरीन एग्जांपल दिया, तो क्लोरीन का एटॉमिक नंबर 17 होता है, इलेक्ट्रॉन भी कितने होते हैं दोस्तों, 17। इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखे तो क्या लिखेंगे दोस्तों, नियॉन। नियॉन आपको कितने नंबर पे है, दूसरे नंबर पे है। और नियॉन लिखने का मतलब क्या हो गया दोस्तों कि two S two, two P six already आप लिख दिए, तो टू पी सिक्स के बाद क्या आता है दोस्तों, three S two, three P five. तो देखिए ये आपका फुल फील्ड है, तो हम ऑर्बिटल डायग्राम किसका बनाएंगे, जो पार्शियल फील्ड या हाफ फील्ड है। तो पी में कितने ऑर्बिटल दोस्तों, तीन, और इलेक्ट्रॉन इसमें कितना है, तो इसमें इलेक्ट्रॉन है फाइव। तो पहले क्या करेंगे, वन बाई वन मैंने बताया, तो इसमें वन टू थ्री, फिर पेयर करेंगे तो ये आपका फोर्थ और ये क्या हो जाएगा फाइव। तो इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना हो जाएगा दोस्तों, तो इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो गया वन, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इसमें अगर देखा जाए दोस्तों तो इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना होगा, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो जाएगा दोस्तों इसमें वन। और जब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन वन होगा तो mu not equal to zero, क्योंकि यहाँ एन तुम आपका क्या है, नॉन जीरो है, तो नॉन जीरो है तो सब्सटेंस आपका क्या हो जाएगा, यानी एक क्लोरीन क्या हो जाएगा, पैरामैग्नेटिक नेचर का हो जाएगा। ओके दोस्तों, क्लियर है, पॉइंट समझ में आया कि पैरामैग्नेटिक डायमैग्नेटिक कैसे निकालेंगे दोस्तों, क्लियर है। अब देखिए सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों, सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन से, पैरामैग्नेटिक डायमैग्नेटिक से पूछे जाते हैं वो डी ब्लॉक एलिमेंट से रिलेटेड, डी ब्लॉक और उस जो एलिमेंट या उसके आयन होते हैं, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन वहाँ उसी से पूछा जाता है। तो उसके लिए आपको कुछ मैं शॉर्ट TRICKS बताऊंगा जिसको आपको क्या करना है, याद रखना है। तो सबसे पहला मैंने क्या लिया दोस्तों कि इधर मैंने लिया सिस्टम, इधर मैंने कुछ सिस्टम ले रहे हैं, इधर हो गया सिस्टम, फिर इधर मैं ले रहा हूं दोस्तों number of unpaired electron, number of unpaired electron, और फिर मैं इधर ले रहा हूं दोस्तों magnetic moment, magnetic moment, magnetic moment. और MAGNETIC MOMENT का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, root under N into N plus two, ये क्या हो जाएगा बी एम। ओके दोस्तों, root under N into N plus two B M. देखिए दोस्तों थोड़ा सा ये यहाँ पे लाइट का प्रॉब्लम थी, डिस्प्ले का थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है, तो आप ऐसा नहीं है कि क्लियर समझिएगा कि MAGNETIC MOMENT क्या है दोस्तों, कि MAGNETIC MOMENT आपका रू-, mu equal to root under N into N plus two B M. मैंने बताया कि अगर एक कंसेप्ट आपको रट लीजिएगा तो मैग्नेटिक मोमेंट से कोई भी क्वेश्चन पैरामैग्नेटिक डायामैग्नेटिक से आएगा दोस्तों, आसानी से बना लीजिएगा, एकदम आसानी से। आपको क्या करना है, ये जो चार्ट मैंने अभी बना रहा हूँ, अगर ये चार्ट याद हो जाए और याद भी अगर याद कर लीजिएगा तो आपको 10 सेकेंड, 5 सेकेंड, 2 सेकेंड, इससे ज़्यादा क्वेश्चन आप इससे ज़्यादा आपको क्वेश्चन बनाने में टाइम नहीं लगेगा दोस्तों। ओके, तो देखिए डी सिस्टम में मैंने ले रहा हूँ कि डी वन, मतलब आपके पास डी वन सिस्टम है, डी टू सिस्टम है, D three, D four, D four, D five, D six, D seven, D eight, D nine और ये जो हो गया डी टेन। ओके दोस्तों, इसको आपको देखना है, यही आपका मेन है दोस्तों। तो देखिए डी वन सिस्टम में number of unpaired electron one, इसमें टू, इसमें थ्री, इसमें फोर, डी फाइव में दोस्तों फाइव, डी सिक्स में देखिए डी सिक्स में फिर यहाँ से डिक्रीजिंग हो जाएगा फोर, डी सेवन में थ्री, डी एट में टू, डी नाइन में वन, डी टेन में कितना हो जाएगा जीरो। ओके दोस्तों, अब देखिए इसका मैग्नेटिक मोमेंट हो जाएगा दोस्तों root three B M, root three B M, इसका हो जाएगा रूट एट बी एम, इसका रूट थ्री का हो जाएगा रूट फिफ्टीन बी एम, इसका हो जाएगा दोस्तों root twenty four B M Bohr magneton, B M is represented by Bohr magneton, magneton. Five के लिए हो जाएगा दोस्तों root under thirty five B M, four के लिए हो जाएगा दोस्तों root under twenty four B M, decrease कराना है यहाँ से, थ्री के लिए हो जाएगा root fifteen B M, two के लिए हो जाएगा दोस्तों रूट एट बी एम और वन के लिए हो जाएगा दोस्तों रूट थ्री बी एम और जीरो के लिए जीरो। दोस्तों सिंपल सा है, अगर ये चार्ट याद कर लेते हैं, अगर ये चार्ट याद कर लेते हैं तो गारंटी है कि दोस्तों आसानी से क्वेश्चन क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। जैसे अब कुछ क्वेश्चन आपको एग्जाम्पल में ले रहे हैं, देखिए डी वन डी टू क्या है, electron present in D one, मतलब डी सबसेल में जो इलेक्ट्रॉन है, ये जो one two three four five जो सिक्स देख रहे हैं सब दोस्तों, ये है आपका डी सबसेल है, ये आपका क्या है, डी सबसेल। और ये जो टेन लिख रहे हैं क्या है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, क्या है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। ओके दोस्तों, अब देखिए जैसे एग्जांपल में मान लेते हैं कि जेड एन टू प्लस है, जेड एन टू प्लस, और ये पूछ रहा है कि ये पैरामैग्नेटिक है कि डायामैग्नेटिक, या इसमें का मैग्नेटिक बिहेवियर क्या होगा। तो देखिए इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आता है दोस्तों, क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉन कितने हैं 28, और लास्ट अगर आप मेरा वीडियो नहीं देखे होंगे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का, तो वहाँ से आप जाके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन वाला वीडियो देख लीजिएगा, क्योंकि जब तक इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको लिखना नहीं आएगा तो ये पॉइंट आपको जल्दी समझ में नहीं आएगा। तो इसके लिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है दोस्तों आर्गन 18 और फोर एस जीरो और थ्री डी हो जाएगा दोस्तों टेन। तो देखिए फोर एस ये तो अनपेयर्ड हो गया, तो ये जो आपका सिस्टम बन रहा है, ये जो सिस्टम ये क्या बन रहा है, डी टेन जीरो यानी डी टेन सिस्टम है। ये आपका जो सिस्टम है दोस्तों क्या है, डी टेन सिस्टम। ये आपका जो सिस्टम है दोस्तों क्या है, डी टेन सिस्टम। ओके, तो डी टेन सिस्टम में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन यानी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो, तो म्यू भी जीरो, जब म्यू जीरो तो सब्सटेंस क्या हो जाएगा दोस्तों, यानी ये जो होगा जिंक आयन ये आपका डायामैग्नेटिक होगा। क्या होगा दोस्तों, डायामैग्नेटिक। ये आपका क्या हो जाएगा, डायामैग्नेटिक, डायामैग्नेटिक नेचर का होगा। क्यों डायामैग्नेटिक नेचर का होगा दोस्तों, क्योंकि म्यू की वैल्यू क्या है, जीरो। ओके, जैसे मान लेते हैं दोस्तों, मैंने दोस्त से नेक्स्ट एग्जांपल लिया, जैसे मैंने आपको दिया ferrous ion F E two plus. Okay, F E two plus जिसका एटॉमिक नंबर ट्वेंटी सिक्स, इसमें इलेक्ट्रॉन होंगे ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर इलेक्ट्रॉन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे आर्गन एटीन, फोर एस जीरो, थ्री डी क्या हो जाएगा दोस्तों सिक्स। तो ये कौन सा सिस्टम बना, डी सिक्स सिस्टम बना। डी सिक्स सिस्टम में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं दोस्तों, फोर, और म्यू कितना होता है, तो म्यू आपका हो जाता है ट्वेंटी फोर बी एम, और म्यू ट्वेंटी फोर यानी ये जो सब्सटेंस होगा, यानी ये जो सब्सटेंस ये आपका क्या हो जाएगा, पैरामैग्नेटिक हो जाएगा। सिंपल सा तरीका है दोस्तों, अगर आपको अगर ये याद होगा तो आसानी से कर लेंगे। जैसे मैंने आपसे पूछा कि cobalt three plus, cobalt three plus जिसका एटॉमिक नंबर ट्वेंटी सेवन होता है, इलेक्ट्रॉन इसमें कितने दोस्तों, ट्वेंटी फोर। अब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखिए तो क्या लिखेंगे, आर्गन एटीन, फोर एस जीरो, और यहाँ पे भी थ्री डी सिक्स हो जाएगा क्योंकि इसने तीन इलेक्ट्रॉन लॉस किया, और तीन इलेक्ट्रॉन मैंने बोला ना कि मेरा जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन वाला वीडियो है अगर आप वहाँ से देख लेते हैं तो आसानी से इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तो लिख सकते हैं। तो ये भी किस तरह का सिस्टम बना, ये भी किस तरह का सिस्टम बना दोस्तों, तो ये भी आपका डी सिक्स सिस्टम बना, और डी सिक्स सिस्टम के कारण इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना दोस्तों, ये आपका क्या है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन क्या है दोस्तों, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, और इसका म्यू कितना, तो म्यू ट्वेंटी फोर, और ये सब्सटेंस क्या बनेगा दोस्तों, बी, ये सब्सटेंस म्यू ट्वेंटी फोर बी एम, और ये क्या बन जाएगा, पैरामैग्नेटिक हो जाएगा दोस्तों। क्या बनेगा, पैरामैग्नेटिक बन जाएगा। ओके दोस्तों, एक क्वेश्चन और मैं आपको दे रहा हूँ।
जैसे मान लेते हैं कि मैंने दिया दोस्तों M N two plus, M N two plus जिसमें इलेक्ट्रॉन कितने, यानी इसका एटॉमिक नंबर 25, इलेक्ट्रॉन कितना होता है दोस्तों, तो इसमें इलेक्ट्रॉन हो जाएगा 23। इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखिए, आर्गन 18, फोर एस से इलेक्ट्रॉन लॉस किया तो थ्री डी में बच गया कितना 5। इसमें जो सिस्टम बना डी फाइव सिस्टम बना, और डी फाइव में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना दोस्तों 5, अनपेयर्ड कितना इलेक्ट्रॉन कितना 5, तो म्यू कितना हो जाएगा, तो म्यू आपका रूट अंडर 35 हो जाएगा बी एम। और ये सब्सटेंस क्या होगा दोस्तों, पैरामैग्नेटिक हो जाएगा। क्या होगा दोस्तों, पैरामैग्नेटिक। अब आपसे मान लेते हैं कि इसी को थोड़ा सा जो जेड एन टू प्लस है, Z N two plus, F E, F E आपका थ्री प्लस, एफ ई आपका टू प्लस, और मान लेते हैं दोस्तों एम एन आपका दे दिया टू प्लस। तो इसको आपको अरेंज करना है, यानी arrange increasing, increasing, increasing order of, order of, arrange increasing order of paramagnetic behaviour, paramagnetic behaviour. तो क्या करना है दोस्तों, सिंपल है, क्या करना है, अभी इसको क्वेश्चन को मैंने सॉल्व भी करा दिया। तो देखिए जेड एन टू प्लस है दोस्तों, जेड एन टू प्लस जो बन रहा था डी टेन सिस्टम, तो इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो, आपके पास F E two plus, F E two plus क्या बन रहा है दोस्तों, डी सिक्स सिस्टम, इस पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन फोर, और एम एन जो टू प्लस बन रहा है दोस्तों डी फाइव सिस्टम बन रहा है, कौन सा, डी फाइव, इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना दोस्तों फाइव। तो एन बढ़ेगा, एन बढ़ेगा तो पैरामैग्नेटिक भी क्या हो जाएगा दोस्तों, पैरामैग्नेटिक भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, बढ़ जाएगा। तो सबसे कम इंक्रीजिंग में है तो सबसे कम Z N two plus, Z N two plus से ज़्यादा दोस्तों एफ ई टू प्लस, और एफ ई टू प्लस से ज़्यादा हो जाएगा एम एन टू प्लस। यही आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, पैरामैग्नेटिक बिहेवियर का ऑर्डर हो जाएगा। ओके दोस्तों, क्लियर है पॉइंट सारे। देखिए दोस्तों, अगर, अगर आप इस चीज़ को याद कर लीजिएगा तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा दोस्तों। इसको अगर देखिए बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, अगर याद कर लीजिएगा तो दो तीन क्वेश्चन जो आपसे, अगर दो क्वेश्चन भी आता है, एक क्वेश्चन भी आता है दोस्तों, तो चार नंबर का ना क्वेश्चन हुआ दोस्तों, चार नंबर का है तो चार नंबर आपके यहाँ क्या हो जाएगा दोस्तों, इन हैंड हो जाएगा। इस चार्ट को अगर देखिए जो सामने आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, इस चार्ट को अगर याद कर लेते हैं, इस चार्ट से आपको बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं दोस्तों। ओके, तो अगर मेरी वीडियो पसंद आ रहा होगा दोस्तों तो प्लीज़ मेरे चैनल को क्या करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें दोस्तों। इससे क्या होगा दोस्तों, और कमेंट ये भी करें कि फर्दर आपकी किस टॉपिक पे आपको TRICKS वाइज आपको वीडियो मिले। आपको क्या करना है दोस्तों, कमेंट्स करना है कि कमेंट्स में आपको किस टॉपिक की वीडियो चाहिए, मैं उस टॉपिक से रिलेटेड आपको वीडियो बना दूंगा दोस्तों। ओके दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, टेक केयर।